Welcome back friends, this is current affairs funda. आज मैं आपको बताऊंगा कि Indian Post Payment Bank के एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करने के लिए हमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स अच्छे से पढ़ने होंगे जिससे हम वहां पर क्वालिफाइंग मार्क्स ला सकें और हमारा सिलेक्शन हो सके। तो अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी वीडियोस इस एग्जामिनेशन से रिलेटेड आएंगी और आप तब वो वीडियोस ले सकते हैं। और साथ में यहाँ पर एक घंटी का आइकॉन बना होगा, उस घंटी के आइकॉन पर दोस्तों क्लिक करें ताकि रेगुलर Updates आप तक मिल सकें। और इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अपने डाउट्स पूछें और साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करें। देखिए, ये एग्जामिनेशन जो है वो फर्स्ट टाइम हो रहा है, तो हमें इसके बारे में बहुत कुछ समझना पड़ेगा, क्योंकि इससे हमें रिलेटेड प्रीवियस ईयर के पेपर भी नहीं अभी तक मिले हैं, क्योंकि पहले एग्जाम ये हुआ नहीं है। तो हमें ये सोचना होगा कि जो एग्जामिनेशन बैंकिंग कराता है हमारा, क्योंकि ये एग्जामिनेशन भी आपका आईबीपीएस के थ्रू ही कंडक्ट होगा, ऑनलाइन एग्जामिनेशन है। आईबीपीएस सिफी के पोर्टल पर आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है और मोस्ट प्रोबेबली जो इंटरफेस होगा वही आपका आईबीपीएस के थ्रू ही होगा। तो यहाँ पर आपको कुछ चीजें समझनी होंगी। पहले तो आप ये देख के चलिएगा कि आपके एग्जामिनेशन की जो टेंटेटिव डेट वो क्या है, दिसंबर और जनवरी, दो डेट रखी गई है। मतलब आपका एग्जामिनेशन जो है वो दिसंबर 2016, 15 दिसंबर के आसपास में भी हो सकता है और ये आपका जनवरी के फर्स्ट वीक में भी हो सकता है, क्योंकि ये टेंटेटिव डेट है और इसी मंथ में डेट आपकी आ जाएंगी। ओके, दूसरी चीज अगर मैं बात करूं एग्जामिनेशन का स्ट्रक्चर कैसा है, तो दोस्तों एग्जामिनेशन का स्ट्रक्चर है, पहले प्रीलिम्स होगा, उसके बाद मेंस है और फिर इंटरव्यू है। तो मतलब तीन फेजेस में आपका एग्जामिनेशन लिया जाएगा। अब अगर मैं बात करूं प्रीलिम्स एग्जामिनेशन की, तो प्रीलिम्स में हमसे क्या-क्या पोर्शन पूछा जाएगा और कहां से क्वेश्चंस हमारे बनने की संभावनाएं रहेंगी। तो देखो, इंग्लिश लैंग्वेज का जो सेक्शन है वहां से आपका 30 मार्क्स का प्रश्न पत्र रहेगा और 30 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। और क्वांट में क्या है, आपके 35 नंबर के मैक्सिमम क्वेश्चंस होंगे और नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होंगे, ये 35 होंगे और 35 मार्क्स का आपका क्वांट होगा। और रीजनिंग क्या है, 35 मैक्सिमम मार्क्स रहेंगे और 35 आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल दोस्तों 100 प्रश्न होंगे, 100 मार्क्स के होंगे और इसके लिए कंपोजिट टाइम जो है वो 60 मिनट का दिया गया है, मतलब 60 मिनट में आपको ये एग्जाम बनाना होगा। अब मैं आपको यहाँ पर एक टिप्स ये देना चाहूंगा कि अगर आपने आईबीपीएस क्लर्क का प्रीलिम्स दिया हो या फिर आपने आईबीपीएस पीओ का प्रीलिम्स दिया हो, तो वहां से आपको एक आइडिया ये लग सकता है कि ये जो एग्जामिनेशन होने वाला है इसका पैटर्न और आपके आईबीपीएस प्रीलिम्स का या फिर आईबीपीएस पीओ के प्रीलिम्स का पैटर्न जो है, क्लर्क और पीओ दोनों के प्रीलिम्स का जो पैटर्न था वो यहाँ पर सिमिलर है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी सेम पूछे जाएंगे, सब्जेक्ट भी वही है, तो मे बी पैटर्न भी कुछ वैसा ही रहेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको इंग्लिश के वो टॉपिक के नाम बताऊंगा जिस पर आपको फोकस करना है। पहले प्रीलिम्स के लिए हमें अपनी स्ट्रेटजी बनानी है, उसके बाद प्रीलिम्स क्वालिफाई होने के बाद हम पढ़ाई करते रहेंगे और मेंस के लिए भी हम उन टॉपिक्स को कवर करेंगे। एक चीज और बताना चाहूंगा, प्रीलिम्स का जो एग्जाम होगा उसमें आपकी निगेटिव मार्किंग भी होगी, तो इस चीज को भी माइंड में रखिएगा। 1/4 मतलब कि हर एक गलत प्रश्न के लिए आपके 0.25 मार्क्स जो है वो डिडक्ट किए जाएंगे।
अब अगर मैं बात करूं कि मेंस का क्या होगा, जो आपका सेकंड एग्जामिनेशन क्या होगा, ये आपका मेंस का होगा, ठीक है। फेज टू में क्या है आपका मेंस है, यहाँ पर ये मेंस कर लीजिएगा। तो मेंस में मुझसे क्या क्या पूछा जाएगा, पहला सब्जेक्ट आपका रहेगा रीजनिंग, जो आपसे 50 नंबर का होगा और मैक्सिमम मार्क्स जो है वो वहां पर 50 नंबर रहेंगे। एक चीज और दोस्तों बताना चाहूंगा, ये जो पूरा सिस्टम है मेंस वाला कि जो फेज टू में होगा, इसमें कंपोजिट टाइम नहीं दिया होगा, सेक्शन वाइज टाइम दिया होगा। जैसे रीजनिंग है तो नंबर ऑफ क्वेश्चन 50 है, मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं 50 हैं, ओके। और इसमें आपको टाइम दिया जाएगा 40 मिनट का, तो आप यहाँ पर टाइम भी नोट कर लें, 40 मिनट का आपको टाइम रीजनिंग में दिया जाएगा। और अगर इंग्लिश की बात करूं तो यहाँ पर दोस्तों आपके 40 क्वेश्चंस होंगे और मैक्सिमम मार्क्स 40 का रहेगा और यहाँ पर आपको टाइम दिया जाएगा 30 मिनट का। और कंप्यूटर की अगर मैं बात करूं तो 20 क्वेश्चन 20 नंबर के होंगे और टाइम आपको 10 मिनट का मिलेगा यहाँ पर। और जनरल अवेयरनेस में आपके 40 क्वेश्चंस होंगे 40 नंबर के, और यहाँ पर आपको टाइम लिमिट जो रहेगी वो 20 मिनट की रहेगी। और क्वांट में 50 क्वेश्चन और मैक्सिमम मार्क्स 50 होंगे आपके, और यहाँ पर जो टाइम लिमिट होगी वो 40 मिनट्स की होगी। तो आप ये मान के चलेगा कि यहाँ पर जो आपका पेपर होगा इसमें आपके लिए इंडिविजुअल टाइम दिया जाएगा हर एक सेक्शन के लिए, जैसा आपको आईबीपीएस पीओ के मेंस में दिया गया था, ओके। तो इन चीजों को ध्यान में रखकर हमें अपनी स्ट्रेटजी को बनाना होगा और साथ में निगेटिव मार्किंग मेंस में भी होगी, ओके। अब अगर मैं बात करूं कि कौन से टॉपिक पर हमें फोकस करना है या किन किन टॉपिक के ऊपर हमें कवर करना है ताकि हम एग्जामिनेशन में एक अच्छा स्कोर वहां पर बना सके। तो सिलेबस की दोस्तों बात करूं तो रीजनिंग का सिलेबस हमारा ये रहेगा। अभी मैंने इसको दो पोर्शन में ब्रेक किया है, एक मेजर पोर्शन है और एक माइनर पोर्शन है। अब देखो माइनर में मैंने वो टॉपिक कवर किए हैं जो श्योर शॉर्ट हर एक एग्जाम्स में आ जाते हैं और ये बल्क में आते हैं बेसिकली। जैसे कि अगर मैं बात करूं कोडिंग डिकोडिंग, अल्फाबेट सीरीज और ब्लड रिलेशन की प्रॉब्लम्स और साथ में डायरेक्शन एंड सेंस, ये प्रॉब्लम्स जो हैं ये आपकी एग्जाम्स में मिसेलनियस में कभी-कभी आती हैं, या फिर आप मान के चलिए 10 मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन आ जाता है। बहुत इजी पोर्शन है, इसको मैंने अपने वीडियो सेक्शन में कवर किया हुआ है। आप सारी की सारी प्लेलिस्ट की वीडियो देख सकते हैं, कोडिंग डिकोडिंग भी आपको मिल जाएगा, अल्फाबेट सीरीज भी मिल जाएंगी और ब्लड रिलेशन भी मिल जाएगा। अब अगर मैं मेजर पोर्शन की बात करूं दोस्तों तो सेलोगिज्म में हमारा 5 मार्क्स का सेलोगिज्म हमसे पूछा ही जाता है, और सिटिंग अरेंजमेंट और पजल्स, ये दो हमारे बहुत बड़े सेक्शंस होते हैं जो हर एक एग्जाम्स में लगभग 10 से लेकर 15 नंबर के एग्जाम्स में आते हैं। जैसे कि आपका रीजनिंग का एग्जामिनेशन 50 नंबर का है तो आप ये मान के चलिए कि आपको सिटिंग अरेंजमेंट और पजल आपसे 10 से 15 मार्क्स से पूछी जाएंगी, इनइक्वालिटी आपसे 5 मार्क्स की शॉर्ट पूछी जाएगी और सेलोगिज्म्स आपसे 5 मार्क्स का पूछा जाएगा। डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चंस यहाँ पर हो सकते हैं और साथ में जो क्रिटिकल रीजनिंग के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आप ये मान के चलिए कि अपनी जो प्रिपरेशन है वो आप बिल्कुल प्रिपरेशन को टाइम पर करिए। जो टॉपिक्स में आपको प्रॉब्लम होती है वो आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं वीडियो की, उसके लिए आपको हम प्रॉपर वीडियो बनाकर भी देंगे। फाइन, तो ये टॉपिक है हमारे रीजनिंग के।
जो जिन पर हमें प्रैक्टिस करने की जरूरत है। और क्रिटिकल रीजनिंग में मैं आपको बता दूं कि आपको क्रिटिकल रीजनिंग में क्या-क्या चीजें पढ़नी होंगी। जैसे अगर मैं क्रिटिकल की बात करूं तो कॉज एंड इफेक्ट आप पढ़ सकते हैं, कॉज एंड इफेक्ट यहां से आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। स्टेटमेंट एंड आर्गुमेंट या स्टेटमेंट एंड एजम्पशंस यहां से क्वेश्चन पूछा सकता है। तो ये दो से तीन एरिया ऐसे हैं जहां से आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। फाइन। और डेटा सफिशिएंसी ये भी आपसे पूछा सकता है। तो आप पहले क्या करो, इन टॉपिक को कवर कर लो, उसके बाद में आप क्रिटिकल रीजनिंग को कवर कर लो। फाइन। अब अगर मैं बात करूं क्वांट की, तो देखो क्वांट में हमसे क्या पूछा जाएगा, नंबर सीरीज और अप्रोक्सीमेशन या सिंप्लीफिकेशन और अरिथमेटिक। तो आप ये मान के चलो कि यहाँ पर आपसे अप्रोक्सीमेशन वाला जो पोर्शन है और सिंप्लीफिकेशन का जो पोर्शन है, ये दोस्तों आपके एग्जाम्स में प्रीलिम्स में भी आएगा। ठीक है, तो यहाँ से प्रीलिम्स में इसके 10 मार्क्स का पोर्शन रहता है और सीरीज जो है वो 5 मार्क्स की रहती है, तो आप इन पर ज्यादा फोकस भी साथ में करते रहें। अरिथमेटिक में कुछ ज्यादा नया नहीं होता है। अरिथमेटिक में जैसे आपका टाइम एंड वर्क का टॉपिक, परसेंटेज या फिर एजेस का टॉपिक, एवरेज का टॉपिक, ओके, और प्रॉफिट एंड लॉस या फिर आपका सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट। तो ऐसे बेसिक टॉपिक जो आपके अरिथमेटिक के अंदर आते हैं वो आपसे यहाँ पर पूछे जाते हैं। अब अगर मेजर पोर्शन की बात करूं तो डेटा इंटरप्रिटेशन और प्रोबेबिलिटी और क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, ये इनका वेटेज भी आपके एग्जाम्स में रह सकता है। तो हमें अपनी प्रिपरेशन में सबसे पहले इस तरफ के टॉपिक करना है, फिर डीआई की प्रैक्टिस काफी अच्छे से करनी है, क्वाड्रेटिक को करना है बहुत अच्छी तरीके से, और फिर डेटा सफिशिएंसी और प्रोबेबिलिटी के ऊपर हमें अपने स्टेप्स को परफॉर्म करना होगा। फाइन, तो ये आपका सेक्शन यहां से हो जाता है। अब अगर मैं दोस्तों कंप्यूटर की बात करूं तो कंप्यूटर का पोर्शन जो है वो आपका 20 क्वेश्चन आएंगे। तो आप ये मान के चलिए कि कंप्यूटर नॉलेज आपको बेसिक फंडामेंटल पता होना चाहिए, हिस्ट्री कंप्यूटर की पता होनी चाहिए, ये तीन सेक्शन आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ में इंटरनेट क्या होता है, लैन मैन बैन, ये सब चीजें क्या होती हैं, ये आपको नेटवर्किंग डिवाइसेस पढ़ना होगा, कम्युनिकेशन मोड्स पढ़ने होंगे। एमएस ऑफिस में एमएस वर्ड क्या है, पावर पॉइंट क्या है, एक्सेल क्या है, इसकी बेसिक फंक्शनैलिटी सीखनी होगी। सेल क्या होता है, मैक्सिमम जूम कितना होता है, ये सारी बेसिक फंडामेंटल आपको समझने होंगे। और अगर मैं बात करूं मेमोरी की, तो मेमोरी से आपको समझना होगा रैम रोम, इसके फीचर्स क्या होते हैं, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस और कंप्यूटर के शॉर्टकट। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कंप्यूटर की हमने बहुत ज्यादा वीडियोस बनाई हैं, आप हमारी प्लेलिस्ट में जाइए और आपको कंप्यूटर की प्लेलिस्ट कंप्लीट मिल जाएगी और वहां से आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। साथ में इस कॉर्नर पर क्लिक करके आप कंप्यूटर की वीडियोस को भी देख सकते हैं। अब अगर दोस्तों मैं इंग्लिश की बात करूं तो देखो इंग्लिश में क्या है, ये यूनिवर्सल हर एक एग्जाम्स में रहता है, केवल टॉपिक जो पूछे जाएंगे वो इन्हीं में से पूछा जाता है, कम जो टॉपिक का क्राइटेरिया है वो चेंज होता रहता है। जैसे रीडिंग कंप्रहेंशन जो है ये आपसे पूछा जाता है टेन मार्क्स का। तो आपके माइंड में एक दिमाग में एक क्वेश्चन आएगा कि ये दस मार्क्स का जब पूछा जाता है तो क्या ये स्टोरी बेस्ड होता है या फिर ये इकोनॉमिक बेस्ड होता है? देखो, अभी से आप न्यूज़पेपर के सेट को लगाना चालू कर दो, एडिटोरियल के पेज की स्टोरी को पढ़ो, उसमें इकोनॉमिक बिजनेस टर्म्स आती हैं, उनको पढ़ो, उनको समझो, उनकी वोकैब पर फोकस करो, तो आपको ये इकोनॉमिक वाली प्रॉब्लम से आप छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन अगर आप इन सब चीज़ों को ट्राई नहीं करोगे तो आपको प्रॉब्लम्स हमेशा बनी रहेंगी। अब बात करूं मैं क्लॉज टेस्ट की, तो क्लॉज टेस्ट और कंप्रहेंशन ये दोनों पार्शियली सिमिलर होते हैं। क्लॉज टेस्ट में भी एक स्टोरी दी होती है और इस स्टोरी में बीच-बीच में कुछ ब्लैंक दिए होते हैं, तो आपको इन ब्लैंक को फिल करना होता है। रीडिंग कंप्रहेंशन में क्या होता है, पूरी स्टोरी को पढ़ो और फिर उसके बाद सवालों के जवाब दो। फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चंस आपके मेंस में आ सकते हैं, एरर स्पॉटिंग आपके प्रीलिम्स में आएगी और मेंस में भी आएगी, और सेंटेंस का करेक्शन करना। पैराजम्बल जो है ये मेंस और प्रीलिम्स दोनों में आपका आ सकता है, तो इस पर भी फोकस करें। पैराजम्बल्स में क्या होता है, सेंटेंस को रीअरेंज करना, मतलब कि आपके लिए पांच, छह या सात सेंटेंस दिए होते हैं जो एक जम्बल्ड फॉर्मेट में होते हैं। जम्बल्ड का मतलब दोस्तों बिखरे हुए होते हैं, फिर आपको उनको एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना होता है। ओके, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं जनरल अवेयरनेस के ऊपर हमें क्या करना होगा। जनरल अवेयरनेस के लिए आप ये मान के चलिए कि जब इंडियन पोस्ट ऑफिस के रिलेटेड एग्जाम हो रहा है तो आपको पोस्ट ऑफिस की हिस्ट्री और भारत में कैसे इसकी शुरुआत हुई, कौन सा डाक टिकट कब बना, किसके नाम पर बना, क्या-क्या ट्रिविया है इसकी जो हिस्ट्री में आता है, और साथ में बैंकिंग अवेयरनेस और फाइनेंशियल अवेयरनेस, जैसे कि फाइनेंशियल टर्म्स के बारे में नॉलेज होना, बैंकिंग टर्म्स के बारे में, और करंट अफेयर्स की अगर मैं बात करूं तो आप मान के चलिए कि तीन मंथ का आपको करंट अफेयर्स प्लस जिस करंट मंथ में आपका एग्जाम है उस मंथ का करंट अफेयर्स, ये आपको इतना करना होगा। और जैसे कि वेरियस फील्ड्स इसमें होते हैं, national, international awards, sports, defence, summits, appointment, books, authors और ऑबिचुरीज, ये सारे पोर्शन पर आपको फोकस करना होगा। तो ये आपका जनरल अवेयरनेस का सेक्शन है। साथ में बताना चाहूंगा दोस्तों, जनरल अवेयरनेस के ऊपर एक हमने कंप्लीट वीडियो बनाई है जो आपको बताएगी कि आपको एक छोटी से छोटी चीज को किस तरह से पढ़ना है। तो आप इस वीडियो को इस लिंक के थ्रू देख सकते हैं, साथ में ऊपर कॉर्नर पर एक लिंक आ रहा है, इस पर क्लिक करके भी देख सकते हैं। ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। और अब मैं बात करूंगा प्रैक्टिस पेपर का सॉल्यूशन, मतलब कि प्रैक्टिस कैसे की जाए। अभी तक ये एग्जाम प्रीवियसली कंडक्ट भी नहीं हुआ है, तो अगर हमें इस एग्जामिनेशन की तैयारी करनी है तो हमें दो से तीन चीजों पे ध्यान रखना होगा कि देखिए मार्केट में बहुत सारे आपको प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे, तो सब कुछ क्या है, जो मैंने आपको टॉपिक बताया है रीजनिंग में, आप उन टॉपिक के प्रैक्टिस पेपर के क्वेश्चंस को बनाओ, बुक के क्वेश्चंस नहीं, जो प्रैक्टिस पेपर के क्वेश्चंस हैं उनको बनाओ। और प्रैक्टिस पेपर आप पीओ के भी फॉलो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप क्लर्क लेवल के फॉलो मत करो। क्लर्क लेवल में थोड़ा सा लेवल जो है वो इजी होता है। आप अगर पीओ लेवल की पजल्स और सिटिंग अरेंजमेंट को बनाते हैं तब आपको यहाँ पर फायदा मिलेगा।
और साथ में डेटा इंटरप्रिटेशन जो है वो पीओ लेवल का बनाओ तब आपको फायदा मिलेगा। यही दो से तीन ऐसी चीजें हैं कि अगर हम एग्जामिनेशन के क्वेश्चंस पर फोकस बहुत अच्छे से करते हैं तो डेफिनेटली वहां पर हमें मार्क्स अच्छे मिलेंगे। ओके, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप ये स्ट्रेटजी फॉलो करो, प्रीवियस ईयर की कोई भी पेपर उठाओ, आईबीपीएस पीओ की कंप्लीट सीरीज उठाओ और उसको सॉल्व करना स्टार्ट करो। साथ में करंट अफेयर्स चालू करो पढ़ना, क्योंकि ये सब चीजें क्या है आपको एग्जाम्स में आगे ले जा सकती हैं। तो दोस्तों इसी के साथ all the best for your exams. और साथ में आपको बताना चाहूंगा कि यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगी जो इंपॉर्टेंट वीडियोज हैं, और साथ में आप हमारी क्वांट की वीडियोज को यहाँ पर देख सकते हैं और रीजनिंग की वीडियोस, सारी की सारी रीजनिंग की वीडियोस को आप यहाँ पर पिक करके देख सकते हैं, और जो कंप्यूटर की सारी वीडियोस हैं वो मैंने यहाँ पर ऐड की हुई हैं। साथ में दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करें। So thank you friends, have a good day.